हाय दोस्तों, Sai is here back with another interesting and most important video. और आज जो है मैं आपके लिए लेके आया हूँ टॉप 12 ज़बरदस्त ढासू फाड़ू open source apps. वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करना, काफ़ी तगड़े और यूजफुल ऐप्स होने वाली है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले चैनल पे अगर आप नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और हमारे टेलीग्राम ग्रुप और चैनल को ज्वाइन करना। So without any wasting of time let's begin. तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं पहले एप्लीकेशन से, जिसका नाम है गो स्पीड। ये एक डाउनलोड मैनेजर है और इसकी हेल्प से आप जानती होंगी कि कोई भी फाइल आप डाउनलोड कर सकते हो अगर कोई भी इंटरनेट इंटरप्शन हो जाता है तो भी। तो यहाँ पर सक्सेसफुली आप कोई भी फाइल जो है आप डाउनलोड कर पाओगे। कोई भी आप जो भी फाइल आप डाउनलोड करना चाहते हो, बीच में इंटरनेट रुक गया हो, बंद हो गया हो, ख़त्म हो गया हो, फिर से आप उसको रिज्यूम कर पाओगे। तो ये एक बेस्ट डाउनलोड मैनेजर है क्योंकि ये open source है, कोई एड्स नहीं होंगी, कुछ नहीं रहेगा, बहुत ही अच्छे से आप यूज़ कर सकते हो ये एप्लीकेशन को। और मैं चाहता हूँ कि ये एप्लीकेशन आप इंस्टॉल करके रखो, बहुत ही यूज़फुल एप्लीकेशन है। ठीक है, जैसे कि आप देख पा रहे हो मैं यहाँ पे जो है मैजिस्क डाउनलोड कर रहा हूँ बीच बीच में रोक रोक के, तो भी ये सक्सेसफुली अच्छे से होता है डाउनलोड। और भी थोड़ा बहुत यहाँ पे कस्टमाइजेशन वगैरह आप कर सकते हो, कितने टास्क आपको ऐड करनी है उसमें थीम वगैरह सेट कर सकते हो, लैंग्वेज चेंज कर सकते हो। तो ये सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिल जाएंगे। Then अब बात करते हैं नेक्स्ट एप्लीकेशन के बारे में। ये एक लॉन्चर है जिसका नाम है किविसिस्टो। तो मैं प्रोनाउंस करने में थोड़ा सा इसमें थोड़ा सा मैं थोड़ा दिक्कत फेस कर रहा हूँ, बट आप समझ जाओ, ठीक है, केवासिस्टो। ठीक है, अब ये एक लॉन्चर है जो कि बहुत ही तगड़ा लॉन्चर है, open source है। और सबसे अच्छी बात बता रहा हूँ, ये लॉन्चर एक बार इंस्टॉल करके ज़रूर देखना। क्यों, देखो अभी दिखाता हूँ। तो जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे अगर मैं ऊपर अगर स्क्रॉल अप करता हूँ तो जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पर आपको विजिट्स वगैरह देखने को मिलती है, कैलेंडर हो गया, वेदर हो गया, ये सारी चीज़ें आप ऐड कर सकते हो और एडिट विजिट्स तो आप कर ही सकते हो। Then अगर मैं नीचे करता हूँ तो यहाँ पे सर्च वाला ऑप्शन आता है और अगर आप देखोगे ठीक से तो ऐप्स देखो पूरे थीम्ड है, तो आप फोर्सली सारे ऐप्स पे थीम को इनेबल करा सकते हो और ये कितना ज़्यादा अच्छा लगता है जब देखोगे इसको। और 3 डॉट्स पे क्लिक करके अगर सेटिंग्स के अंदर जाओगे तो यहाँ पे बिल्कुल दुनिया भर का कस्टमाइजेशन है और बिल्कुल open source है ना, तो कोई ऐड नहीं है, कोई खरीदने की ज़रूरत नहीं है। बहुत अच्छा यहाँ पे ऑप्शन बन जाता है, ये एक बढ़िया लॉन्चर बन जाता है। कस्टमाइजेशन भर भर के मिलेगा, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे कस्टमाइजेशन आप कर पाओगे, चाहे वो ग्रिड्स हो या फिर यहाँ पर आइकन पैक हो, बहुत सारी चीज़ें आप यहाँ पे जो है मॉडिफाई कर सकते हो। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे सर्च में जाओगे तो यहाँ पे भी चीज़ें आपको मिल जाएंगी कि आपको जो वो विजिट्स वाला ऑप्शन है वो वगैरह रखना है कि नहीं, या फिर यहाँ पे जेस्चर्स में जाओगे तो यहाँ पे भी आप बहुत सारे ऑप्शंस यूज़ में ले सकते हो, जैसे कि टैप टू जो ऑफ स्क्रीन होता है तो वो अगर आपके डिवाइस में आप मतलब आपके लॉन्चर में सपोर्टेड नहीं है तो इसको डालो और आप यूज़ कर सकते हो। डबल टैप टू स्लीप वगैरह ऑप्शंस मिल जाती हैं। ठीक है, तो ये सारे ऑप्शंस इस लॉन्चर के अंदर मिलती है। तो मेरे को ये पर्सनली बहुत ही ज़्यादा, मेरे को पर्सनली बोल रहा हूँ, बहुत ज़्यादा फेवरेट लगा ये लॉन्चर। ये क्लॉक का विजिट भी आप चेंज कर सकते हो, बहुत ही ज़्यादा सही रहेगा ये एप्लीकेशन, ये लॉन्चर है, मेरे को बहुत ज़्यादा पसंद आया। लिंक सारे फाइल्स की, सारे ऐप्स की डिस्क्रिप्शन मिल जाएंगी, वहाँ से आप डाउनलोड कर पाओगे। ठीक है, चलो अब बात करते हैं नेक्स्ट एप्लीकेशन के बारे में जिसका नाम है ब्राउजर बडी।
अब इस ब्राउज़र में क्या मतलब इतना खास है तो वो चीज़ मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो ये मतलब सॉरी वो डॉग जैसा लग रहा है बट सही है यार भाई, मतलब बच्चों जैसा लग रहा हूँ कार्टूनिस्ट सा, लेकिन ये ब्राउज़र बहुत कड़क है। क्यों? सेटिंग्स के अंदर चलते हैं इसके और यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ कुछ तगड़े फीचर्स इस ब्राउज़र के। सबसे पहले तो आप सर्च इंजन वगैरह तो चेंज कर ही सकते हो, ये तो हमको हर ब्राउज़र में लगभग मिल ही जाता है open source के। लेकिन यहाँ पे जो है आपको एड ब्लॉकर का ऑप्शन मिलेगा, नंबर 1। नंबर 2, यहाँ पर आप ट्रैकिंग को रोक सकते हो, do not track यहाँ पे जो है इनेबल कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे जो है और भी सारी चीज़ें हैं, जैसे कि आप जब एग्जिट करोगे ब्राउज़र को तो उसका जो हिस्ट्री वगैरह होता है, जो भी कैच है वो क्लियर कर सकते हो। तो ये सारे ऑप्शंस मिल जाती हैं और ये इस ब्राउज़र को बहुत ही ज़्यादा तगड़ा बनाती है और पर्सनली मेरे को सही लगा है। नेक्स्ट एप्लीकेशन के बारे में बात करते हैं। अब ये एप्लीकेशन जो है जिसका नाम है नामिडा। अब ये नामिडा एप्लीकेशन क्या है? ये भी एक best open source ऐप है, बट है क्या ये ऐप में जो YT में आपको जो भी कंटेंट देखने को मिलता है, चाहे वो वीडियो हो ऑडियो हो, वो सारी चीज़ें आप यहाँ पे एंजॉय कर सकते हो without any ads, without any premium subscription. ये एक बेस्ट अल्टरनेटिव है YT का, बहुत ही तगड़ा है। डाउनलोड कर सकते हो, यहाँ पे प्लेलिस्ट वाइज, एल्बम वाइज जो भी चीज़ें आप ऐड कर सकते हो। यहाँ पे मैं एक शब्द में बोलूँ तो यहाँ पे पूरा YT का जो भी कंटेंट होता है बिल्कुल यहाँ पे सेम एक्सेस कर सकते हो। बट फ़ायदा क्या है? No ads, no need to buy any premium subscription. So this is very interesting on this application, ठीक है। तो ये काफ़ी ज़्यादा तगड़ा एप्लीकेशन है, इसमें आप जो है डार्क मोड वगैरह वो सारी चीज़ें एनेबल कर सकते हो, ओके। और भी अगर इसके सेटिंग्स में जाओगे तो और भी कस्टमाइजेशन वगैरह चीज़ें मिल जाएंगी। उसका रिजोल्यूशन आप फुल सेट करके भी आप पूरा वॉच कर सकते हो, इवन आप डाउनलोड कर सकते हो उसको, ऑडियो या फिर वीडियो में दोनों में शिफ्ट कर सकते हो। तो ये सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिल जाती है इस एप्लीकेशन के अंदर, ठीक है। एप्लीकेशन का नाम क्या है? नामिडा, ठीक है। फुल्ली open source ऐप है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कोई रिस्क नहीं है, फुल सिक्योर रहेगा, आप आराम से यूज़ कर पाओगे इस एप्लीकेशन को, ठीक है। तो ट्राई करके देखना, मुझे तो पर्सनली ये एप्लीकेशन बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है। Then बात करते हैं नेक्स्ट एप्लीकेशन के बारे में जिसका नाम है म्यूजिक एक्स। अब ये एक open source म्यूजिक प्लेयर है, इसके अंदर आप कोई भी लोकल म्यूजिक प्ले कर सकते हो। और अच्छी बात आप जान चुके हो क्योंकि ये open source है तो यहाँ पे कोई भी एड्स नहीं देखने को मिलेंगी, क्लीन लुक रहेगा, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको इस ऐप के अंदर देखने को मिलती है। Then बात करते हैं नेक्स्ट एप्लीकेशन के बारे में जिसका नाम है ट्रैकर कंट्रोल, ठीक है। तो ये आप नाम से ही पता चल गया होगा कि यहाँ पर इस एप्लीकेशन की हेल्प से आप जो है जो भी आपके डिवाइस में जो भी ऐप्स इंस्टॉल है, अगर वो ट्रैक कर रही है आपके डिवाइस में, तो वो चीज़ें जो है ये डिसेबल कर देगा, ठीक है। तो जो भी चीज़ें ट्रैकिंग हो रही है उसको रोकने का काम ये एप्लीकेशन करेगा। तो ये एप्लीकेशन आप अपने इंस्टॉल करके यूज़ कर सकते हो और इसमें थोड़ा बहुत कस्टमाइजेशन यानी सेटिंग्स में जाके कुछ थोड़ा बहुत छेड़खानी करके आप चीज़ों को और भी एडवांस लेवल तक के ले जा पाओगे। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग एप्लीकेशन है, ट्राई करके आप देख सकते हो, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं नेक्स्ट एप्लीकेशन के बारे में जिसका नाम है अट्रिकॉन्स डार्क। वैसे इसके डिफरेंट डिफरेंट आपको जो है मतलब फॉर्मेट देखने को मिलेगी। ये अट्रिकॉन्स डार्क है, अट्रिकॉन्स लाइट मिलेगा तो इसका मैं लिंक तो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से जो आपको फॉर्मेट चाहिए उसको डाउनलोड कर पाओगे। मतलब उस वे में आपके इसके अंदर आइकन्स जो है मिलेंगी, मतलब डार्क टाइप के आइकन्स, लाइट वाला अगर डाउनलोड करोगे तो लाइट वाले आइकन्स। लेकिन इन आइकन्स को अप्लाई करने के लिए आपको जो है सपोर्टेड लॉन्चर इंस्टॉल करना पड़ेगा। जैसे कि यहाँ पे सपोर्टेड लॉन्चर की लिस्ट है, तो उसमें से कोई भी लॉन्चर इंस्टॉल करो, then आप कोई भी आइकन पैक उसमें इंस्टॉल करा सकते हो इस एप्लीकेशन के थ्रू। open source application है भाई, कोई भी आइकन्स ऐड करो बिंदास, कोई टेंशन नहीं रहेगा। और थीम जो है मैंने जैसे कि बोला था यहाँ पे मैंने लाइट रखा है थीम, बट एक्चुअली वो लाइट थीम नहीं है, ठीक है। सो 2-3 ऐप्स आएंगे उसके डिफरेंट डिफरेंट, तो वो आप चेकआउट कर सकते हो। नेक्स्ट एप्लीकेशन के बारे में बात करते हैं, इसका नाम है रीथिंक। अब सिंपली यहाँ पे स्टार्ट बटन पे मैं रखता हूँ क्लिक, क्लिक करता हूँ, then उसके बाद यहाँ पे देख पा रहे हो, यहाँ पर इस एप्लीकेशन के हेल्प से आप जो है पूरा ट्रैक कर पाओगे कि एक्चुअली आपके डिवाइस के अंदर क्या क्या चीज़ें हो रही है, एक्चुअली क्या ट्रैकिंग हो रही है, तो कौन सी ऐप क्या डेटा का इधर उधर भेजना चल रहा है, क्या छेड़खानी हो रही है, डाटा इधर का उधर कैसे जा रहा है, बीच में क्या चीज़ें परफॉर्म हो रही है, सब कुछ यहाँ से आप ट्रैक कर सकते हो। सिंपल मैं बात करूँ तो आप मॉनिटर कर सकते हो जो भी चीज़ें आपके डिवाइस के अंदर हो रही है प्रेजेंटली। और भी यहाँ पर जैसे कि आप जो है किसी भी ऐप का वाईफाई या फिर इंटरनेट को रिस्ट्रिक्ट कर सकते हो, तो ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है। मतलब कोई भी ऐप आपका डेटा को बाहर नहीं भेज पाएगा, मतलब पूरा डेटा प्रोटेक्शन के लिए ये एप्लीकेशन बहुत ज़्यादा यूजफुल रहेगा। इसका नाम है रीथिंक, मतलब आपको फिर से सोचना है और इस एप्लीकेशन को डाल लेना है, तो ज़्यादा मत सोचो, इंस्टॉल कर लो इस एप्लीकेशन को, ठीक है। जैसे कि आप देख ही पा रहे हो यहाँ पे फायरवॉल का भी सपोर्ट आपको देखने को मिलता है और भी बहुत सारी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। बात करते हैं नेक्स्ट एप्लीकेशन के बारे में, इसका नाम है डीजी लॉक टीवी। क्या टीवी? हाँ, ये टीवी ही है। यहाँ पर आपको फ्री न्यूज़ चैनल्स देखने को मिलेंगी ऑल ओवर वर्ल्ड की, पूरे इंग्लिश में आप पूरे जो फ्री कंटेंट है उसको एक्सेस कर सकते हो। टेंशन मत लो, ये कोई लीगल इलीगल नहीं है, जो भी एक्चुअली जो परमिटेड है वही चीज़ें यहाँ पे आपको शो होगी। मतलब यहाँ पर फ्री तो है बट उसका लीगल लाइसेंस वाला जो चीज़ है वो सब मिलेगी आप इसको टीवी के अंदर। नेक्स्ट जो एप्लीकेशन जो को मेरे को पर्सनली बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है उसका नाम है मेमोराइज। अब ये मेमोराइज के अंदर क्या है, ये एक मेम्स जो होती है ना, जैसे कि हम मेम्स वगैरह देखते हैं ना, तो वो मेम्स का पूरा जो भी बंडल है इसके अंदर आपको देखने को मिलेंगे। डिफरेंट डिफरेंट टाइप की मेम्स आपको देखने को मिलेंगी, पूरे दुनिया भर के मेम्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है, तो आप इनको चेकआउट कर सकते हो। जस्ट अ सेकेंड, मैं इस ट्रैकर एप्लीकेशन को, जो रीथिंक एप्लीकेशन है उसको मैंने बंद कर दिया है और जब मैं फिर से ओपन करता हूँ तो यहाँ से अच्छे से लोड हो जाती है। तो यहाँ पर आप जो है दुनिया भर के मेम्स देख सकते हो, बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा भाई, सिंपल सी बात बोल रहा हूँ। बहुत यहाँ पे इंटरेस्टिंग चीज़ें देखने को मिलती है, आप एंजॉय कर सकते हो इन चीज़ों को। इवन आप एंजॉय ही नहीं, उसको डाउनलोड भी कर सकते हो और अपने यूट्यूब वीडियोज़ में वगैरह आप यूज़ में ले सकते हो, काफ़ी इंटरेस्टिंग रहेगा। Then बात करते हैं नेक्स्ट एप्लीकेशन की जिसका नाम है ड्रॉइडिफाई। सो आपने एफ-ड्रॉइड वगैरह देखा होगा, open source एप्लीकेशन मिलती है उसके अंदर। सेम लाइक that यहाँ पर भी आपको पूरे open source apps देखने को मिल जाएंगी, उनके अपडेट्स देखने को मिलेंगी, उनको आप डाउनलोड कर पाओगे, अपडेट कर पाओगे। तो ये सारी चीज़ें आपको इसके अंदर देखने को मिल जाती है। नाम मत भूलना, नाम है ड्रॉइडिफाई, ठीक है। तो सारे फाइल्स की इन सारे ऐप्स की लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो आप। ओके, और भी यहाँ पर कस्टमाइजेशन वगैरह जो कुछ है वो यहाँ पे आप कर पाओगे। तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को मिलती है, आप इनको एक्सप्लोर करो, काफ़ी मज़ा आएगा। Then next most interesting application के बारे में हम बात करने जा रहे हैं जिसका नाम है ओपन लिब। अब इसके अंदर जो है ना दुनिया भर का कंटेंट आप एंजॉय कर सकते हो। अरे भाई यार कौन सा कंटेंट ये तो बता दे। तो यहाँ पर जो है आप जो लाइब्रेरी होती है, तो दुनिया भर में जो भी लाइब्रेरीज है उन सबको आप एंजॉय कर पाओगे फ्रीली, है ना, फ्रीली, बिल्कुल फ्रीली। यहाँ पर जो है आप उस चीज़ों को देख सकते हो यहाँ से, क्योंकि यहाँ पर मिरर के थ्रू आपको वो सारी चीज़ें प्रोवाइड की जाएंगी। ठीक है, मतलब यहाँ पे जो भी डिजिटल लाइब्रेरी है, वर्ल्ड की लार्जेस्ट डिजिटल लाइब्रेरी, यहाँ पे फ्री में मिल जाएंगी आपको। तो आप एंजॉय कर सकते हो पूरी की पूरी चीज़ें यहाँ से, और फ्री भी है और open source है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो आप लगे रहो, पढ़ते रहो और ज्ञान बढ़ाते रहो। ठीक है, और वीडियो अगर पसंद आएगा तो वीडियो को ज़रूर लाइक करना, और चैनल पे पहली बार आया हो तो काफ़ी इंटरेस्टिंग इस टाइप के वीडियोस आपको देखने को मिलेंगे, और भी काफ़ी सारी इंटरेस्टिंग ऐप्स है, काफ़ी सारी इंटरेस्टिंग मॉड्यूल्स वगैरह भी देखने को मिलेंगी। तो आप चैनल पे बने रहो और एक बार प्लेलिस्ट चेकआउट करो। एक बार प्लेलिस्ट चेकआउट करोगे तो I think आपको चैनल बहुत ज़्यादा पसंद आ जाएगा। तो बस आज के लिए इतना ही, अगले वीडियो मिलते हैं। लव you दोस्तों, गुड बाय, टेक केयर, और वीडियो को लाइक ज़रूर करना।